हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे CrpC की धारा 453 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड पिछली धारा का वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें, यहां से आपको CrpC का पिछला वीडियो मिल जाएगा। हम बात करते हैं CrpC की धारा 453 के बारे में। ये कहती है अभियुक्त के पास मिले धन का निर्दोष क्रेता को संदाय। कहने का मतलब ये है कि यदि कोई व्यक्ति है जो अभियुक्त है, जिसने कोई अपराध किया है, जिसमें चोरी की हुई संपत्ति शामिल है, और चोरी उसने की किसी संपत्ति को और किसी दूसरे व्यक्ति को उसने बेच दिया। उदाहरण के लिए समझ लें कि उसने एक सोने की रकम यानी सोने की कोई वस्तु, गोल्ड की कोई वस्तु उसने ली, चुराई, और चुराने के बाद किसी सुनार के यहाँ पर जाकर के, किसी ज्वेलरी की दुकान पर जाकर के उसको बेच दी। अब ज्वेलरी वाले को यदि इस बात का पता नहीं है कि ये वस्तु जो है चुराई गई वस्तु है, तब ऐसे समय में यदि वह व्यक्ति जो अभियुक्त है जिसने चोरी की थी वो पकड़ा जाता है, तो पकड़ने के बाद यदि वो बता देता है कि ये वस्तु मैंने जो है फलानी दुकान पे बेची थी, उसके बदले में ये रुपए प्राप्त किए हैं। अब ऐसे समय में दुकानदार की तो कोई गलती नहीं है ना, तो ऐसे समय में दुकानदार से वो वस्तु ले ली जाएगी और जो पैसा दुकानदार ने उस चोर को दिया था वो वो वापस कर दिया जाएगा, यानी कि उतना ही पैसा उसको वापस कर दिया जाएगा और वस्तु ले ली जाएगी। क्यों? क्योंकि दुकानदार का तो कोई दोष है नहीं। हाँ, यदि उसको ये मालूम है, यदि उस दुकानदार को ये इस बात का ज्ञान हो कि ये चोरी की वस्तु है और ये चोर है और ये चुरा करके लाया है, तब ऐसे समय में दुकानदार के विरुद्ध भी अपराध बनता है। लेकिन यदि उसको कोई मालूम ही नहीं है, तब ऐसे समय में दुकानदार के विरुद्ध कोई अपराध नहीं बनता, तो उसको सामान लौटा दिया जाएगा, मतलब उसका धन उसको लौटा दिया जाएगा और जो भी रकम है चुराई गई वस्तु है वो जो है जब्त कर ली जाएगी। ये यहाँ पर बताया गया है। क्या लिखा हुआ है कि अभियुक्त के पास मिले धन का निर्दोष क्रेता को संदाय, यानी कि उस व्यक्ति को वापस लौटा दिया जाना। जब कोई व्यक्ति किसी अपराध के लिए जिसके अंतर्गत चोरी या चुराई गई संपत्ति को प्राप्त करना है अथवा जो चोरी या चुराई गई संपत्ति को प्राप्त करने की कोटि में आता है, दोष सिद्ध किया जाता है और यह साबित कर दिया जाता है कि किसी अन्य व्यक्ति ने चुराई हुई संपत्ति को यह जानने यह जाने बिना या अपने पास यह विश्वास करने का कारण रखते रखते हुए बिना कि वह चुराई हुई वस्तु है, उससे क्रय किया है, मतलब उससे खरीद लिया भैया उसने, और सिद्ध दोष व्यक्ति की गिरफ्तारी पर उसके कब्जे में से कोई धन निकाला गया था, तब न्यायालय ऐसे क्रेता के आवेदन पर, यानी कि ऐसे जो खरीदने वाले के आवेदन पर, अब खरीदने वाला आवेदन लगा सकता है कि साहब जो है संपत्ति तो आपने कब्जे में ले ली, चुराई गई, लेकिन मेरा धन तो मुझे लौटा दो ना, मेरे पैसे जो मैंने उस चोर को दे दिए तो वो तो हमें वापस करो। तो ऐसे समय में क्या है कि क्रेता के आवेदन पर चुराई हुई संपत्ति पर कब्जे के हकदार व्यक्ति को उस संपत्ति के वापस कर दिए जाने पर आदेश दे सकता है कि ऐसे क्रेता द्वारा दिए गए मूल्य से अनधिक राशि या धन उसे परिदत्त कर दिया जाए, यानी कि उसे उसकी राशि वापस कर दी जाए और रकम तो अपन ने पुलिस ने कब्जे में ले ही ली उसकी। तो आज की वीडियो में हमने अध्ययन किया CrpC की धारा 453 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड पिछला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको CrpC का पिछला वीडियो भी मिलेगा। CrpC, आईपीसी और भारतीय संविधान के संपूर्ण वीडियो भी यहीं से आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।